स्वागत है आपका history के क्रैश कोर्स में और हम पढ़ रहे हैं medieval history. और लास्ट वीडियो में हमने कवर कर लिया था अपना गुलाम वंश तक। उससे पहले हमने पढ़ा था भारत पर अरब का आक्रमण और उसके बाद हमने गुलाम वंश को कंप्लीट किया था और उसके अंतिम शासक के बाद अब आता है हमारा यहाँ पे khilji vansh. और आज हम khilji vansh के बारे में सारी चीज़ें पढ़ पढ़ेंगे और उनको अच्छे से समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं khilji vansh से आज हमारा समझने का ये सिलसिला। हाँ, तो खिलजी द्वारा सत्ता स्थापित करने को क्रांति कहा जाता है। हालांकि इतिहासकारों में इस बात को लेकर मतभेद है कि खिलजी तुर्क थे या नहीं, क्योंकि इससे पहले वाले जो दिल्ली सल्तनत के शासक थे वो तुर्क थे। खिलजी क्रांति इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यह राज्य जातीय उच्चता या खलीफा की स्वीकृति पर आधारित नहीं थी, बल्कि शक्ति के बल पर आधारित थी। क्योंकि पहले वाले जो गुलाम वंश थे, जो बाकी और थे, वो जो खलीफा होते हैं ना मुसलमानों के, जो उनके उनकी स्वीकृति लेते थे, उनके अंडर काम करते थे वो लोग। हमने पहले की वीडियो में भी जिक्र किया है ना इस चीज़ का। तो ये लोग उनसे बिल्कुल अलग थे और ये अपने ताकत के दम पर सत्ता में आए थे। जलालुद्दीन खिलजी ये नाम है जिन्होंने khilji vansh की स्थापना की है। तो देखिए इनके बीच में, जैसा कि हमारी वीडियो में हमेशा होता है कि हर लाइन अपने आप में वन लाइनर होगी क्वेश्चन, सो चीज़ों को समझने की कोशिश करें रटने की बजाय। सो जलालुद्दीन खिलजी ने khilji vansh की स्थापना की थी। जलालुद्दीन खिलजी ने गुलाम वंश के अंतिम सुल्तान की हत्या करके खिलजियों को दिल्ली का सुल्तान बनाया। khilji vansh ने 1290 से 1320 तक राज्य किया। दिल्ली के खिलजी सुल्तानों में अलाउद्दीन खिलजी, जिसके ऊपर मूवी भी बनी हुई है पद्मावत, ये वही वाले हैं, सबसे प्रसिद्ध और योग्य शासक था। इनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन आएंगे khilji vansh में। पांच शासकों के बारे में पढ़ेंगे हम khilji vansh के अंदर। जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन या अलाउद्दीन खिलजी, ये सबसे मेन है। शिहाबुद्दीन उमर खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, नासिरुद्दीन खुसरावा खिलजी, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। और अब हम शुरू करते हैं नंबर एक से, जलालुद्दीन खिलजी, जो कि इनके संस्थापक हैं। तो जलालुद्दीन खिलजी हैं, इनका शासन अपना चला है 1290 से लेके 1296 तक, 6 साल इनका शासन चला है। क्योंकि उससे पहले 1206 से 1290 तक चला था अपना गुलाम वंश का, जैसे कि आपको पिछली वीडियो आपने देखी है तो आपको याद होगा।
तो दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज, इसका नाम वैसे ना फिरोज खिलजी था, और जैसे इसने दिल्ली सल्तनत को जीता उसके बाद इसने जलालुद्दीन की उपाधि धारण कर ली। फिर इसने अपना पूरा नाम जलालुद्दीन ऐसे फिरोज खिलजी, इस तरीके से इसने फिर अपना पूरा नाम रखा है। और खिलजी वंश की स्थापना इसने की थी तेरह जून बारह सौ नब्बे को, तेरह जून बारह सौ नब्बे को की थी। और इनके स्टार्टिंग के जीवन की बात करें, जो इनका पहला वो था, तो भाई ये गुलाम वंश के जो थे ना, अपने बलबन थे और थे, उनके उधर ही सैनिक के रूप में काम करते थे। और योग्यता के बल पर उन्नति करता हुआ जलालुद्दीन सेना नायक व सूबेदार बन गया था। इनमें लड़ने की काबिलियत थी, सीधी बात यह है देख के। कैकुबाद के सुल्तान बनने के बाद वह आरिजे ममालिक बन गया, वह शाहिस्ता खां की उपाधि धारण करने लगा। ये सेना, इनमें लड़ने का बहुत ज़्यादा तजुर्बा था, ताकत थी, और हमेशा इन्होंने अपने ताकत के बल पर ही तरक्की करते हुए आ रहे थे ये। और तभी इन्होंने अपने गुलाम वंश का अंत करके अपने वंश की स्थापना की है इसी के दम पे। राज्यारोहण में क्या है इनका, तत्कालीन शासक कैकुबाद व कैमुर्स, कैमुर्स का देखो जिक्र आ गया है यहाँ पे। तो कैमुर्स कौन है? शम्मुद्दीन कैमुर्स, ये था गुलाम वंश का अंतिम राजा। तत्कालीन शासक कैकुबाद एवं कैमुर्स की हत्या कर बारह सौ नब्बे ईस्वी में किलखुरी, किलखुरी नाम की ये जगह है, किलखुरी में समय को सुल्तान घोषित कर दिया। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने सत्तर वर्ष की उम्र में तेरह जून बारह सौ नब्बे को दिल्ली की राजगद्दी ग्रहण की। इन्होंने पूरी उम्र तो अपनी उनके सैनिक में और सेनापति टाइप में अब लड़ते हुए गुजारी है, और लास्ट में जाके इन्होंने अपने राज्य की स्थापना की अपनी टुकड़ी के दम पे। जलालुद्दीन खिलजी का राज्याभिषेक कैकुबाद द्वारा बनवाए गए किलखोरी के महल में हुआ। इसने अपनी राजधानी किलोखरी को ही बनाया, जहां पे इनका राज्याभिषेक हुआ था। इसके बाद भाई इनके जीवन में मेन मेन घटनाएं क्या हुई इनके काल में, वो पढ़ लेते हैं क्योंकि वो भी काम किए हैं। जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली का, दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था जिसे अपने विचारों को स्पष्ट रूप से सामने रखा कि राज्य का आधार प्रजा का समर्थन होना चाहिए। खिलजी की नीति दूसरों को प्रसन्न रखना थी। जो इनके मेन थे ना ये अपने जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, इनका विचार था कि प्रजा का समर्थन होना चाहिए और इनकी नीति थी दूसरों को प्रसन्न रखने की, खुश रखने की। जलालुद्दीन खिलजी ने सीदी मौला, जो ईरान से आया हुआ फकीर था, इसने उसके खिलाफ षड्यंत्र रचा और उसे हाथी के पैरों के नीचे कुचलवा दिया। फिरोज खिलजी ने अपनी पुत्री की शादी उलुग खां से कर दी तथा नवीन मुसलमानों के लिए रहने के लिए मुगलपुर नामक बस्ती बसाई। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि ये नवीन मुसलमान कौन हैं? तो नवीन मुसलमान उनको बोला गया है, जैसे कि इनके काल में मंगोलों का आक्रमण बहुत ज़्यादा होता था, तो कम से कम 2000 के आसपास मंगोल सैनिक थे, वो दिल्ली में आए थे और दिल्ली में ही मुगलपुर नामक एक जगह थी, वहाँ पे इन्होंने जो मंगोल सैनिक थे, जितने भी मंगोल थे, उन्होंने मुस्लिम धर्म स्वीकार किया और वो मुस्लिम बन गए और उन्हीं को नवीन मुसलमान बोला गया। वो जो मंगोल थे ना, जो आक्रमण करने आए थे यहाँ पे, वहीं थे ये। और ये जो मुगलपुर नामक बस्ती है, ये आज के टाइम पे भी दिल्ली में है और इसका नाम है मंगोलपुरी, आपने नाम सुना हो शायद। जलालुद्दीन के काल में ही मुसलमानों का दक्षिण भारत देवगिरी अलाउद्दीन के नेतृत्व में आक्रमण हुआ। और इसके बाद इनके टाइम पे प्रमुख कवि इनके दरबार में एक तो अमीर खुसरो रहते थे और हसन देहलवी जैसे प्रख्यात व्यक्ति रहते थे। अब अमीर खुसरो के ऊपर क्वेश्चन बनेगा पक्का। अमीर खुसरो का मूल नाम था मोहम्मद हसन और उनका जन्म पटियाली उत्तर प्रदेश के बदायूं के पास बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। ठीक है, और इन्हें भारत का तोता कहा जाता है। सबसे मेन बात इनके बारे में याद रखनी है। और यह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों के दरबार में रहे, खिलजियों के में भी रहेंगे और तुगलक तक रहे हैं, क्योंकि इनके आगे जो खिलजी है ना, इनके बाद हम तुगलकों के बारे में पढ़ने वाले हैं। और दूसरी बात इनकी याद रखने की जो क्वेश्चन बनेगा, सितार व तबला जो बजाने की चीजें हैं, इनके आविष्कार का श्रेय अमीर खुसरो को ही दिया जाता है। तो इनके बारे में इतनी बातें याद रखिए। और इनकी मृत्यु कैसे हुई फिर, अपने जो पहले इनके संस्थापक है जलालुद्दीन खिलजी की, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या के षड्यंत्र में अलाउद्दीन खिलजी, ये नाम आ गया है जो सबसे प्रमुख शासक है इनके वंश का। जलालुद्दीन खिलजी की हत्या के षड्यंत्र में अलाउद्दीन खिलजी ने अपने भाई अलमास बेग की सहायता ली, जिसे बाद में उलुग खां की उपाधि से विभूषित किया गया। इस प्रकार अलाउद्दीन खिलजी ने उदार चाचा की हत्या करके दिल्ली के तख्त पर 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे को बलबन के लाल महल में अपना राज्याभिषेक करवाया।
इसके बाद इनके जो मेन शासक है ये अलाउद्दीन, इसके बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अलाउद्दीन खिलजी का जन्म, अलाउद्दीन खिलजी सेकंड शासक आ गए इनका, जो कि बारह सौ छियानवे से तेरह सौ छह तक शासन रहेगा। अलाउद्दीन खिलजी का जन्म जूना मोहम्मद खिलजी के नाम से हुआ था। वे खिलजी साम्राज्य के दूसरे शासक थे जिन्होंने बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक शासन किया था। उस समय खिलजी साम्राज्य के सबसे शक्तिशाली शासक अलाउद्दीन खिलजी ही थे। ये सबसे ताकतवर थे अपने टाइम के। अपने साम्राज्य में उन्होंने खुले में मदिरा के सेवन पर प्रतिबंध लगा दिया था। और इनकी बहुत सारी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देना स्टार्ट किया सबसे पहले। और एक पहले ऐसे स्थायी सेना नहीं रखते थे, वो सेना साथ में जाती, वहां से लूट मार करते और वो सैनिक आपस में बांट लेते, तो अलग ही तरीके का सिस्टम था क्रूरता का। पर इन्होंने क्या किया, एक स्थायी सेना रखी और उसको नगद वेतन देना स्टार्ट किया था सेना को। ये चीजें याद रखिए इसके बारे में, दो और, और भी बताऊंगा इसके बारे में अभी मैं। तो इसके और अलाउद्दीन है ना, इनके बचपन का नाम था अली या गुरशाप, ये बात भी आप याद रखिए, अली था इनके बचपन का नाम या राज्याभिषेक। उसने अपने चाचा को छल से मारकर उन्नीस जुलाई बारह सौ छियानवे ईस्वी में खुद को सुल्तान घोषित कर लिया और बारह अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे को विधिवत राज्याभिषेक हुआ अलाउद्दीन खिलजी का। इसके बाद इनके जीवन में घटनाएं क्या-क्या हुई हैं मेन, जो हमारे अपने आप में क्वेश्चन भी होते हैं और हमें समझनी भी पड़ेंगी। तो प्रमुख घटनाओं के बारे में थोड़ा विस्तार से देखते हैं। अपनी प्रारंभिक सफलताओं से प्रोत्साहित होकर अलाउद्दीन ने सिकंदर द्वितीय या शानी की उपाधि ग्रहण कर ली और इसका उल्लेख अपने सिक्कों पर करवा दिया। जोश में आ गए थे बहुत ज्यादा युद्ध जीत के। उसने विश्व विजय एवं एक नवीन धर्म को स्थापित करने के अपने विचार को अपने मित्र एवं दिल्ली के कोतवाल अलाउल मुल्क के समझाने पर त्याग दिया। ये अपना एक नया धर्म, अ, बनाना चाहते थे और इसने अपने मित्र थे और दिल्ली के कोतवाल भी थे ये अलाउल मुल्क, इसको समझाया भाई ऐसे ऐसे, ऊपर इन्होंने फिर वो त्याग दिया अपना आइडिया, वो सही नहीं लगा होगा उनको आइडिया। वे पहले मु-, मुस्लिम शासक थे जिन्होंने दक्षिण भारत में अपना साम्राज्य फैलाया था। इससे पहले दक्षिण भारत में कोई मुस्लिम शासक नहीं गया था। ये सबसे पहले शासक थे जो दक्षिण भारत में अपना साम्राज्य फैलाने पहुंचे और जीत हासिल की। और अलाउद्दीन खुद को दूसरा अलेक्जेंडर कहते थे और अपने साम्राज्य में उन्होंने खुले में मदिरा सेवन पर प्रतिबंध लगा दिया था।
इसके आगे पढ़ते हैं, बारह सौ सत्तानवे से लेकर तेरह सौ पाँच ईस्वी में खिलजी वंश ने सफलतापूर्वक कई मंगोल हमलों को नाकाम किया। इनके जीवन में ना बहुत सारे मंगोल हमले हुए और इन्होंने एक एक करके जितनी बार इनके ऊपर मंगोलों के हमले होते थे ना, इनके जीवन में बहुत बार हुए। सबसे देखो मैं, मैं बता देता हूँ, छह बार आक्रमण हुए थे। पहला आक्रमण हुआ बारह सौ सत्तानवे में कादर खां के नेतृत्व में, दूसरा होता है अगले ही साल अट्ठानवे में सल्दी के नेतृत्व में, तीसरा आक्रमण फिर हुआ अगले साल दोबारा बारह सौ निन्यानवे में कुतलुग ख्वाजा के नेतृत्व में, और चौथा आक्रमण हुआ तेरह सौ तेरह ईस्वी में तार तारगी के नेतृत्व में, और पांचवा आक्रमण होता है तेरह सौ पाँच ईस्वी में अली बेग और तारकताक के नेतृत्व में, और छठा और आखिरी आक्रमण हुआ तेरह सौ छह ईस्वी में, ये किसके नेतृत्व में? कबक और इकबालमंद के नेतृत्व में हुआ था। इनके इतने सारे आक्रमण हुए ना इस चीज में, इन्होंने हर बार उनके आक्रमणों को नाकाम किया। ये इनके लिए बहुत मतलब सफलता की बात थी और बहुत बढ़िया बात थी। इन्होंने कई सफलतापूर्वक मंगोल हमलों को नाकाम किया, लेकिन बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जफर खान नामक एक समर्पित सेना नायक को खो दिया इन्हीं हमलों में। कहा जाता है कि चित्तौड़ की रानी पद्मिनी को पाने के लिए उन्होंने तेरह सौ तेरह में चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, जैसा मूवी में भी दिखाया गया है। इस युद्ध का लेखक मलिक मोहम्मद जायसी ने अवधी भाषा में पंद्रह सौ चालीस में अपनी कविता पद्मावत में उल्लेख किया इस बात का। अलाउद्दीन ने तेरह सौ पाँच में मालवा और तेरह सौ आठ में राजस्थान के सिवाना किले सहित उत्तर में कई साम्राज्यों पर आक्रमण किया। अब ये मालवा कहाँ पे पड़ता है ये आपको मैं बता देता हूँ, क्योंकि ये नाम आपको ना बहुत बार सुनने को मिला होगा। ये अपना टेम्परेरी नक्शा इंडिया का, ये दिल्ली मान के चलो यहाँ पे, ये है राजस्थान, ये है एमपी, इधर अपना गुजरात, नीचे महाराष्ट्र। ये तो ये जो राजस्थान और ये एमपी है ना, इसके जो बीच का एरिया है, ये प्रदेश मालवा प्रदेश कहलाता है। इस जगह को बोलते हैं मालवा प्रदेश। तो इस जगह पे आक्रमण किया, राजस्थान में किया। और इसके बाद प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत की भी बताऊं, देखो जो नीचे वाला ऐसे भारत है ना, तीन ओर समुद्र है, जो धरती तीन ओर से समुद्र से घिरी होएगी उसको बोलेंगे प्रायद्वीपीय भारत। ये हमने जियोग्राफी के अपना कोर्स है ना, जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, उसमें बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। प्रायद्वीपीय भारत गवाह रहा मदुरई के विनाश का तेरह सौ दस ईस्वी में, तेरह सौ दस ईस्वी में द्वारा समुद्र के होयसल साम्राज्य और तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में पंड्या साम्राज्य पर आक्रमण का, और साथ ही साथ तेरह सौ तेरह ईस्वी में दिल्ली के लिए देवगिरी अनुबंध का। अब होशियाल साम्राज्य अब अलाउद्दीन खिलजी के राज्य में कुछ विद्रोह भी हुए थे, जिनमें 1299 में गुजरात के सफल अभियान में धन प्राप्त के बंटवारे को लेकर नवी मुसलमानों द्वारा किए गए विद्रोह का दमन नुसरत खान ने किया। नवी मुसलमान, आप मैंने आपको बताया कौन से थे नवी मुसलमान, जो मंगोल थे ना, जिनको मंगोलपुरी में बसाया गया था, ये नवी मुसलमान थे सारे, और इन्होंने विद्रोह किया तो इसको दबाया था नुसरत खान ने। इसके बाद इन्होंने निर्माण कार्य क्या किया, इनके बारे में एक दो और चीजें बताता हूं आपको मैं। अलाउद्दीन के जो क्वेश्चन आ जाते हैं डायरेक्ट, एक तो इन्होंने घोड़ा दागने की प्रथा चलाई, दूसरा सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत की, ये आप याद रखिए। सैनिकों का हुला, हुलिया लिखने की प्रथा का मतलब ये ऐसे लिखवाते थे कि सैनिक किस टाइप के हैं, क्या उन्होंने पहन रखा है, कैसे ऐसे सारी चीजें लिखवाते थे ये सारी। अलाउद्दीन ने भू राजस्व जो टैक्स होता था ना भूमि का, उसको बढ़ाकर पहले एक बटा दो भाग वो था, एक बटा दो कर दिया था, और जो लूट का धन होता था ना वो एक बटा चार भाग लेते थे पहले सुल्तान पर, इसने कर दिया तीन बटे चार भाग कर दिया। और दूसरा जो मेन बात, व्यापारी, व्यापारी थे वो बेईमानी करते थे ना, उनको रोकने के लिए जो व्यापारी कम तोलता था तो उस व्यक्ति के शरीर से मांस काट लिया जाता था जो कम तोलता था। ये इनके, और इस चीज़ को ये बोलते हैं मूल्य नियंत्रण प्रणाली, भाई कोई ज़्यादा पैसे न ले पाए चीज़ों के, तो इस चीज़ को इन्होंने दृढ़ता से लागू किया। ये बहुत अच्छी चीज़ थी इनकी, जो मूल्य नियंत्रण प्रणाली थी ना, ये बहुत सही चीज़ थी इनकी। इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने ना दो नए टैक्स लगाए थे। पहला था चराई कर, जो कि दुधारू पशुओं पर लगाया जाता था। दूसरा था गढ़ी कर। गढ़ी कर होता है जो घरों और झोपड़ियों पर लगाया जाता है, उसको बोलते हैं गढ़ी कर। अब निर्माण देखते हैं, निर्माण कार्य। स्थापत्य कला के क्षेत्र में अलाउद्दीन खिलजी ने वृत्ताकार अलाई दरवाजा अथवा कुशक एशिकार का निर्माण करवाया। उसके द्वारा बनाया गया अलाई दरवाजा प्रारंभिक तुर्की कला का एक श्रेष्ठ नमूना माना जाता है। इसका नाम है अपना अलाई दरवाजा। इसको भी आप थोड़ा ढंग से याद रख लीजिए, अलाई दरवाजा। और भी चीजें थी जो इन्होंने बनवाई थी, जैसे जमियत खान मस्जिद, शीरी का किला, हजार खंबा महल, ये ऐसी ऐसी चीजें थी। बट जो अलाई का दरवाजा है ना, इसको इस्लामी वास्तुकला का रत्न माना जाता है।
और इनकी मृत्यु कब हुई? 1316 ईस्वी में इनकी मृत्यु होती है। और अलाउद्दीन खिलजी के जीवन के अंतिम दिन काफी दर्द भरे थे। उनकी अक्षमता का फायदा लेते हुए उनके कमांडर थे मलिक काफूर, उन्होंने पूरा राज्य हथिया लिया। इस पर वे निराश, उस समय जो अलाउद्दीन खिलजी थे वो बहुत ज़्यादा निराश हो गए थे और एक टाइप से देखे तो वो बहुत ज़्यादा बेबस हो गए थे, क्योंकि वो बीमार हो गए थे बहुत और वो खुद तो कुछ कर नहीं पा रहे थे और उनके जो कमांडर थे उन्होंने पूरा राज्य हथिया लिया और 1316 ईस्वी में तो उनकी मृत्यु ही हो गई। इसके बाद इनके राज्य में क्या होता है, अगले जो शासक हैं जो अपने इसके हैं ना खिलजी डायनेस्टी के, दो हमने पढ़ लिए हैं, तो तीसरा हमारा है शिहाबुद्दीन उमर खिलजी, जो कि 1316 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। शिहाबुद्दीन उमर खिलजी है वह अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र था और मलिक काफूर के कहने पर अलाउद्दीन ने अपने पुत्र खिज्र खां को उत्तराधिकारी न बनाकर अपने पाँच से छह वर्ष के पुत्र शिहाबुद्दीन उमर को उत्तराधिकारी नियुक्त कर दिया। उसी ने उसको कहा मलिक काफूर ने। अलाउद्दीन की मृत्यु के बाद काफूर ने शिहाबुद्दीन को सुल्तान बनाकर सारा अधिकार अपने हाथों में सुरक्षित कर लिया। भैया उसकी प्लान थी पाँच छः साल का लड़का बनेगा तो वो क्या क्या ही शासन चलाएगा, तो नाम नाम का वो बैठा रहा और पूरा शासन संभाला मलिक काफूर ने और अपने हाथों में ही ले लिया एक टाइप से। लगभग तैंतीस दिन के सत्ता उपभोग के बाद काफूर की हत्या, तैंतीस दिन बाद ही काफूर की हत्या अलाउद्दीन के तीसरे पुत्र मुबारक खिलजी ने करवा दी और काफूर की हत्या के बाद वह स्वयं सुल्तान का संरक्षक बन गया। जो पाँच छह साल का था ना उनका पुत्र शिहाबुद्दीन, वो खुद अपने भाई का संरक्षक बना और कालांतर में उसने शिहाबुद्दीन को अंधा करवाकर कैद करवा दिया अपने ही भाई को। ये शासन के चक्कर में बहुत गलत काम होते थे पहले, क्या ही बोले चलो इस बारे में तो। उसके बाद अपना आता है 1316 में, क्योंकि बीस तैतीस दिन चला है उनका शासन, तो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी अंधा करवा दिया अपने भाई को, शासन वो जेल में डलवा दिया और खुद बन गया। फिर कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी चार साल तक रहा। khilji vansh के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का तृतीय पुत्र था। अलाउद्दीन के प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक मलिक काफूर इसका संरक्षक था। कुछ समय बाद मलिक काफूर स्वयं सुल्तान बनने का सपना देखने लगा और उसने षड्यंत्र रच के मुबारक खिलजी की हत्या करने की योजना बनाई, किंतु मलिक काफूर के षड्यंत्रों से बच निकलने के बाद मुबारक खिलजी ने चार वर्ष तक सफलतापूर्वक राज्य किया।
और इसके शासनकाल में राज्य में प्राय शांति व्याप्त रही चार सालों के अंदर। इसने सुधार कार्य किए कुछ, उसने राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया एक तो, और अपने सैनिकों को छह माह का अग्रिम वेतन देना प्रारंभ किया। एडवांस में छह महीने का एडवांस में ही अपना वो वेतन तनख्वाह दे देता था ये। और विद्वानों एवं महत्वपूर्ण व्यक्तियों से छीनी गई सभी जागीरें उन्हें वापस कर दी और अलाउद्दीन खिलजी की कठोर दंड व्यवस्था एवं बाजार नियंत्रण प्रणाली आदि को भी समाप्त कर दिया। ये तो देखो गलती काम किया, जो कि कठोर कानून बनाए गए थे उन्हें समाप्त करवा दिया। इनको सुधार तो क्या ही बोलोगे आप, इनमें से कुछ तो उपलब्धि क्या है इनकी। कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने अल इमाम, उल इमाम, खिलाफत उल्ला ये सब उपाधियां धारण की। उसने खिलाफत के प्रति भक्ति को हटाकर अपने को इस्लाम धर्म का सर्वोच्च प्रधान और स्वर्ण तथा पृथ्वी के अधिपति का खलीफा घोषित कर दिया। ये तो वही अहंकार वाली बात है बहुत ज़्यादा इसमें। और इनके मृत्यु का क्या सीन है? देवगिरी तथा गुजरात की विजय से मुबारक खिलजी का दिमाग फिर फिर गया और वह भोग विलास में लिप्त रहने लगा। भाई वही सिर पे चढ़ के बोलने लगी जीत इसके। वह नग्न स्त्री पुरुषों की संगत को पसंद करता था। उसके प्रधानमंत्री खुसरो खां ने 1320 ईस्वी में उसकी हत्या करवा दी। ये इस टाइप का इंसान था कि दरबार में इसको क्या क्या बातें पसंद थी इस टाइप की, खुद नंगा होके दरबारियों के बीच भागने लगता था। ये पता नहीं किसी किस टाइप का अजूबा था ये, यही जाने इसके बारे में। फिर उसका प्रधानमंत्री था खुसरो खां, उसने इसकी 1320 ईस्वी में हत्या करवा दी। और उसके बाद नसीरुद्दीन खुसरवशाह 1320 ईस्वी में शासन पे बैठा। ये जो नसीरुद्दीन खुसरव शाह है ना, ये हिंदू से मुसलमान बना हुआ था और 15 अप्रैल से 27 अप्रैल 1320 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत में खिलजी वंश का अंतिम शासक था। इसकी हत्या करके दिल्ली सल्तनत में खिलजी का अंत हो गया। ये तो बहुत ही थोड़े दिन रहा। कितने दिन रहा ये? 10 और 12 दिन तक शासन किया इसने बस। इस वंश के बाद दिल्ली सल्तनत में तुगलक वंश का उदय होता है और यहाँ पे खिलजियों का हो जाता है अंत। और आगे की वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे तुगलक वंश है ना, उनके बारे में एक ही वीडियो में ऐसे पूरा कर देंगे तुगलक वंश को।
और इनके ऊपर एक बार ये पूरा इनका medieval history का ना सिलेबस कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद हम इनके ऊपर जो एमसीक्यू होंगे इम्पोर्टेंट वो सब कंप्लीट करेंगे, ताकि आपकी तैयारी थोड़ी और अच्छे से डीपली कंप्लीट हो जाए। सो वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो बाकी की वीडियो नहीं देखी है तो उन्हें भी जाकर देखें। अपना जियोग्राफी का क्रैश कोर्स चल रहा है उसको भी जाकर देखें, उसमें भी मैप के द्वारा बहुत अच्छे से आपको करवाया जा रहा है। तो ठीक है, बने रहिए आप हमारे चैनल पे, क्योंकि अभी आगे की वीडियोज़ आनी बाकी हैं। चलो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।